हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा छः सामाजिक विज्ञान में इतिहास की पुस्तक हमारे अतीत एक के पाठ चार, आरंभिक नगर के आधे पाठ, कच्चे माल की खोज में से पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे। कल हमने फेंस तक पढ़ा था पिछली वीडियो में। कच्चा माल उन पदार्थों कहते हैं जो या तो प्राकृतिक रूप से मिलते प्रकृति में या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जैसे लकड़ी या धातुओं के अयस्क। अयस्क यानी कि जो प्रकृति में हमें प्राकृतिक रूप से मिलते हैं, मिट्टी में मिले हुए कच्चे माल हैं, इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। मिसाल यानी उदाहरण के तौर पे किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिसे बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा में लोगों को कई चीज़ें वहीं मिलती थी, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों का दूर दूर से आयात करते थे। कुछ बहुमूल्य पत्थर होते हैं जैसे नीलम है या हीरा है और मूँगा है। तो हड़प्पा के लोग जो है तांबे का आयात यानी उसको मंगाते थे, संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। यहाँ तक कि पश्चिमी पश्चिम एशियाई देश ओमान से भी तांबे को मंगाया जाता था, आयात किया जाता था। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टिन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थर का आयात गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। एक मोहर का चित्र है देखिए, और ये एक खिलौना हल है। तो एक खिलौना और एक मोहर है। तो बच्चों का खिलौना हल, आज हल चलाने वाले ज़्यादातर किसान पुरुष होते हैं। हमें ज्ञात नहीं है कि क्या हड़प्पा में भी यही प्रथा थी, क्योंकि इस बात का कोई ऐसा सबूत नहीं मिलता है। तो लोग यातायात के लिए हल का प्रयोग, सॉरी, बैलगाड़ी का प्रयोग करते होंगे। इस चित्र को देखकर ऐसा लगता है। नगरों में रहने वाले वालों के लिए भोजन, तो लोग नगरों के अलावा गाँव में भी रहते थे, वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। किसान और चरवाहे, चरवाहे यानी कि जो पशुओं को चराते हैं, ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते। दस्तकार यानी कि जो चीज़ों को, वस्तुओं को बनाते हैं, जैसे लोहे का सामान, लकड़ी का सामान। पौधों के अवशेष, जो बचे हुए पौधों के बची हुई चीज़ें, बचे हुए रूप मिले, उनसे पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए क्योंकि वे प्राय लकड़ी से बनाए जाते थे, लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले। इस क्षेत्र में बारिश कम होती है, इसलिए सिंचाई के लोगों ने कुछ तरीके अपनाए होंगे। संभवतः पानी का संचय यानी उसको इकट्ठा किया जाता होगा, ज़रूरत पड़ने पर उससे फसलों की सिंचाई की जाती होगी। तो ये देखिए, ये हल बनाया है। हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारागाह होते थे। चारागाह यानी जहाँ जानवर चरते हैं, लेकिन सूखे महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक ले जाया जाता था। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे और हिरण जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। गुजरात में हड़प्पाकालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण, यानी बारीकी से जो देखा, कच्छ के इलाके में, यानी कि जो हमारा अरब अरब सागर का क्षेत्र है, उधर को गुजरात का कच्छ का इलाका है, खदिर बेत के किनारे धौलावीरा नगर बसा था। वहाँ साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाऊ थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, वहीं धौलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया था। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई थी। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते, सार्वजनिक नहीं सबके लिए। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया है। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। तो यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मोहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते हैं। गुजरात की खंभात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा था जहाँ कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। यहाँ पर ऐसी चीज़ें मिलती थी। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह से कई मोहरें और मुद्रांकन या मोहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने से बनी उसकी छाप मिलते हैं। तो गीली मिट्टी को गीली मिट्टी पर निशान बना दिए जाते थे और यदि वो टूटी होती तो इसका मतलब कोई नुकसान हुआ है और यदि टूटी नहीं होती तो इसका मतलब सामान सुरक्षित है। तो लोथल का बंदरगाह या बड़ा तालाब लोथल का बंदरगाह रहा होगा जहाँ समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी। संभवतः यहाँ पर माल चढ़ाया उतारा जाता था। तो इस तरह का बना होगा समुद्र से जुड़ा हुआ। यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मन के दाने बनाने का काम होता था। पत्थर के टुकड़े, अधबने मन के मन के बनाने वाले उपकरण और तैयार मन के भी यहाँ मिले हैं। अब मुद्रा, मोहर और मुद्रांकन या मोहरबंदी। मोहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता होगा जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैलों को बंद करने के बाद उनके मुहानों पर, उनके मुंह पर गीली मिट्टी पोत कर उस पर मुहर लगाई जाती थी। मुहर की छाप को मोहरबंदी कहते हैं। अगर यह छाप टूटी नहीं होती थी तो साबित हो जाता था कि सामान के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई है। तो आज तो मोहर का प्रयोग कम ही होता है, लेकिन मोहर का उपयोग सामान को ही पार्सल को बंद करने के लिए होता है जब भेजा जाता है। तो सभ्यता के अंत का रहस्य लगभग तीन हज़ार नौ सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मोहर और बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चे माल का आयात कम हो गया और मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर ही झुकीनुमा घर बनाए जाने लगे, यानी कि पतन की शुरुआत होने लगी। तो साफ़ सफ़ाई ख़त्म होने लगी। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ सूख गई, कुछ का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था। इसका कारण ये हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती ही। तो यही है, आदमी जब लालच में आ जाता है तो बहुत ज़्यादा विनाश करने लगता है जब प्रकृति का। इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई, लेकिन इन कारणों से स्पष्ट नहीं हो पाता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा। ऐसा लगता है शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ़ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान की सिंध और पंजाब की बस्तियाँ उजड़ गई थी। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बस गए और इसके बाद 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इसको आगे पढ़ेंगे। अन्यत्र यानी कि किसी दूसरी जगह। अपने एटलस में मिस्र ढूंढो। नील नदी के आसपास वाले इलाकों को छोड़कर मिस्र का अधिकांश भाग रेगिस्तान है, तो ये अफ्रीका में है। लगभग पाँच हज़ार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएँ दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों में दफना कर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को ममी कहा जाता है। उनके शवों के साथ और भी अनेक चीज़ें दफनाई जाती थी, जिनमें खाद्यान्न, पेय, पीने के लिए वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर शामिल हैं। कभी कभी शव के साथ उनके सेवक और सेविकाओं को भी दफना दिया जाता था। दुनिया के इतिहास में शवों को दफनाने की परंपरा को देखते हुए मिस्र में सबसे ज़्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। तो पिरामिड है ये। कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं। मेहरगढ़ में कपास की खेती लगभग सात हज़ार साल पहले, नगरों का आरंभ लगभग चार हज़ार सात सौ साल पहले, हड़प्पा के नगरों के अंत की शुरुआत लगभग तीन हज़ार नौ सौ साल पहले, अन्य नगरों का विकास लगभग दो हज़ार पाँच सौ यानी ढाई हज़ार साल पहले। तो ये कुछ प्रश्न हैं ये।